सभी haryana प्रदेशवासियों को नमस्कार। मैं Neel Dindwal, director of Agri Academy Hisar. सभी अभिभावकों को नमस्कार। जैसा कि हमने स्कॉलरशिप टेस्ट लिया था 24 मार्च को, और नेक्स्ट जो हम स्कॉलरशिप टेस्ट रख रहे हैं AGRI ACADEMY में 29 मई को, तो सभी पेरेंट्स को मैं इनवाइट करना चाहूँगा 29 मई को कि आप सभी पेरेंट्स जो हैं अपने बच्चों को करियर काउंसलिंग के रिगार्डिंग, जो पेरेंट्स अपने बच्चों को 10th Bsc agriculture, 12th Bsc agriculture का कोर्सेज करवाना चाहते हैं, अच्छे कोर्सेज में अपने बच्चों को डालना चाहते हैं, तो 29 मई को AGRI ACADEMY hisar जो है स्कॉलरशिप टेस्ट ले रही है। उसमें मैं सभी haryana प्रदेशवासियों को ये सूचित करना चाहूँगा कि हमारे जो लास्ट ईयर के जो रिजल्ट हैं 2021 के, 2001 के जो रिजल्ट हैं, ये है जतिन बिस्ला खेदड़ गांव से। इस बच्चे ने पूरे haryana में जो है फर्स्ट रैंक लेकर जो है haryana का नाम रोशन किया, hisar का नाम रोशन किया। ये रिया, ये सिंगल डॉटर चाइल्ड, पूरे haryana में जो है इस लड़की का एडमिशन हुआ। संदेश सागवाल, कविता डिप्राइड एससी, पूरे haryana में सेकंड रैंक लिया इस बेटी ने। नेहा जनरल कैटेगरी में फिफ्थ रैंक, रमन भूकल एससी कैटेगरी में fifth rank, Mayank general category में थर्टींथ रैंक, बीसीए कैटेगरी में वासु कंपोज ने पूरे haryana में फर्स्ट रैंक लिया। बीसीबी कैटेगरी में जस्सी गुज्जर ने पूरे haryana में एट्थ रैंक लिया। नीतिका जो है गुड़िया ने ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में इसका फोर्थ रैंक था। यानी कि यूनिवर्सिटी की 55 सीटों में से आधी से ज़्यादा सीटों पर जो है AGRI ACADEMY का कब्जा रहा 2021 में। और मैं सभी पेरेंट्स को ये कहूँगा कि जो पेरेंट्स अपने बच्चों को 10th Bsc agriculture, 12th Bsc agriculture का कोर्सेज करवाना चाहते हैं, वो AGRI ACADEMY में एक बार जरूर विजिट करें। क्योंकि डियर पेरेंट्स, सबसे पहली बात आती है बच्चे की सिक्योरिटी की, उसका ध्यान रखने की बातें। तो AGRI ACADEMY जो है बच्चों को 22 घंटे मोबाइल सबमिट रखती है, उनकी ज़रूरत के अकॉर्डिंगली उनको 2 घंटे के लिए मोबाइल फ़ोन दिया जाता है। हमारे कोर्सेज जो हैं ऑनलाइन भी हैं, ऑफलाइन भी हैं। हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स भी यहाँ पर दिए गए हैं, इन पर आप संपर्क कर सकते हैं हमसे और पूछ सकते हैं कि 10th Bsc agriculture में कौन-कौन सी गवर्नमेंट जॉब्स हैं, कहाँ पर हमारा बच्चा जाता है, या 12th Bsc agriculture अगर हमारा बच्चा करता है तो उसके लिए करियर अपॉर्चुनिटीज़ क्या-क्या हैं, हमारा बच्चा किन-किन फील्ड में स्कोप्स बना सकता है। 29 मई स्कॉलरशिप टेस्ट, टेस्ट की जो टाइमिंग है डियर पेरेंट्स वो 10:30 AM की है। संडे, संडे यानी कि संडे को हर बार बोलता हूँ, संडे यानी कि मेंटली फ्री, यानी कि 6 दिन आपने जो काम किया, 7वें दिन जो है आप उस काम को दोहराएं कि हमने 6 दिन के अंदर ये काम किया था। यानी कि संडे अपॉर्चुनिटी है सभी पेरेंट्स के लिए। अपने बच्चों ने, जिन बच्चों ने अभी सी बी एस ई बोर्ड के भी एग्जाम हो चुके हैं और बच्चों ने एग्जाम जो है अपने दे चुके हैं, तो haryana बोर्ड और सी बी एस ई बोर्ड दोनों बोर्ड के बच्चे जो हैं अभी 10th पास बिल्कुल फ्री हैं। तो डियर पेरेंट्स, आप वेट न करें, क्योंकि कंपटीशन एग्जाम में तो आपके बच्चे को आपको डालना ही पड़ेगा, आज नहीं तो दो साल के बाद। तो दो साल के बाद क्यों, उससे पहले क्यों नहीं? उस क्यों का जवाब आपको मिलेगा 29 मई को AGRI ACADEMY hisar में। और डियर पेरेंट्स, लास्ट ईयर के मैंने अभी आपको सिलेक्शंस बताए किन बच्चों के एडमिशंस यूनिवर्सिटी के अंदर हुए हैं। पूरे haryana में 55 सीट हैं, 55 में से आधी से ज़्यादा सीटों पर जो है AGRI ACADEMY hisar का कब्जा रहा था। और मैं पूरा आश्वासन देता हूं कि हम डे नाइट में क्लासेस लगाते हैं बच्चों की। जैसे कि लास्ट के जो 2 मंथ्स हैं, जैसे एग्जाम से पहले जो हैं, हम नाइट शिफ्टिंग में भी बच्चों की क्लास लगाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब नाइट शिफ्टिंग में क्लास लगाते हैं तो बच्चों की सिक्योरिटी का पूरा ध्यान रखा जाता है। और ये सबसे बड़ी बात है कि AGRI ACADEMY ने 2021 में भी संभावित रिजल्ट दिया और पेरेंट्स की उम्मीदों पर खरे उतरी। तो 2022 में भी मैं आपसे वादा करता हूं कि AGRI ACADEMY जो है पूरे haryana में नंबर 1 पे रहेगी, चाहे वो 10th Bsc agriculture का रिजल्ट रहे, चाहे वो 12th Bsc agriculture का रिजल्ट रहे। डियर पेरेंट्स, हम plus one plus two medical non medical के कोर्सेज भी चलाते हैं। आप अपने बच्चों को मेडिकल स्ट्रीम दिलाना चाहें, नॉन मेडिकल स्ट्रीम दिलाना चाहें, तो 29 मई को जब आप अपने बच्चों को लेके आएंगे तो हम ये भी आपको बताएंगे कि आपका बच्चा किस फील्ड के लिए अच्छा है, किस स्ट्रीम के लिए अच्छा है, कि आपका बच्चा मेडिकल स्ट्रीम के लिए अच्छा है, आपका बच्चा नॉन मेडिकल स्ट्रीम के लिए अच्छा है, आपका बच्चा आर्ट्स के लिए अच्छा है, आपका बच्चा कॉमर्स के लिए अच्छा है। और जहाँ तक मेरा मानना है, आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा बच्चा कंफ्यूज जो है इसी बात को लेके है कि मैं मेडिकल लूँ या नॉन मेडिकल स्ट्रीम लूँ, कौन-कौन सी गवर्नमेंट जॉब्स हैं जिनके बाद मैं 10th या 12th के बाद जो है जा सकता हूँ। तो डियर पेरेंट्स, 29 मई को मिलते हैं AGRI ACADEMY hisar के प्रांगण में। मैं सभी haryana प्रदेशवासियों का, सभी पेरेंट्स का नमस्कार करता हूं, स्वागत करता हूं। जय हिंद, जय भारत।